संजर राओ जी आपने मुझे खा कि मैं एक हराम खोर लड़की हूँ आप एक सरकारी मुलाजी में एक मंत्री आप तो जानते ही होगे कि इस देश में हर दिन नहीं हर घंटे कितनी लड़कियों के बालातकार हो रहे हैं कितनी लड़कियों का शोशन किया जा रहा है उनकी गालियां दी जा रही है उनका अपमान किया जाए है उनके खुद के पती उनके कान नाक मुख कान जबडे तोड़ रहे है और आपको पता है इसका जिम्मेदार कौन है इसका जिम्मेदार है यह जो मानसिक्ता आपने जिसका भॉंड़ा परदर्शन पूरे समाज के सामने पूरे देश के सामने किया है वो मानसिक्ता इसकी जिम्मेदार है और इस देश की इस देश की बेकिया आपको माफ नहीं करेगी संजी आपने उन सब महिलाओं का शोशन करने वालों को शक्तिकरन किया है इस देश की बेकिया आपको माफ नहीं करेगी और जब आमिर खान ज में साध्यों को के सामने वह कुछ नहीं करते हैं खड़े रहते हैं या एक लाचार बाप जैसे कि सुषांत के पिताजी उनकी एफायार नहीं लेते हैं मेरी स्टेक्मेंट नहीं लेते हैं तो इस परसाशन के चलते हुए अगर मैं उनकी निंदा करती हूं यह अभिव्यक्ति मुझा तोड़ते हैं आप लोग मुझे मार डालेंगे आप लोग मुझे मार यह क्यों क्योंकि इस देश की जो मिटी है वो एसे ही खून से सींच कर इस लेसकी जो गरिमा और अस्मिता किलेक्ए ना जाने कितने लोग ونे इपनी जान दिय हैं और हम भी देंगे संजर जी हम भी देंगे क्योंकि हमको भी वो कर्जन भाना है मिलते हैं 9 September को संजर राओ जी आपने मुझे कहा कि मैं एक हराम खोर लड़की हूं आप एक सरकारी मुलाजी में जो मानसिक्ता आपने जिसका भॉंडा परदर्शन पूरे समाज के सामने पूरे देश के सामने किया है वो मानसिक्ता इसकी जिम्मेदार है और इस देश की बेकिया आपको माफ नहीं करेगी संजर जी आपने उन सब महिलाओं का शोशन करने वालों को शक्तिकरन किया है इस द कुराने कोई भी इंट्रव्यूस आज जब वो पालगर की लिंचिंग में साध्यों को के सामने वो कुछ नहीं करते हैं खड़े रहते हैं या एक लाचार बाग जैसे कि सुषांत के पिताजी उनकी F.I.R. नहीं लेते हैं मेरी स्टेक्मेंट नहीं लेते हैं तो इस परसाशन कि अवर् Weinर को आ रहे हूं आपके लोग कह रहे हैं कि आप लोग मेरा जबड़ तोड देंगें आप लोग मुझे मार दालेगे आप लोग मुझे मारिए क्यूं कूआ क्यूंकि इस देश की जो मिति है वह ाइसे ही खून से सींच कर उप आई इस की देश की जो हर आमा है औ झाल